जय माता दी। आज बात करेंगे संकल्प कैसे लिया जाता है। जी हाँ, बहुत से शिष्यों ने इस बात का वो पूछा है क्वेश्चन कि संकल्प कैसे लिया जाता है। तो आज एक वीडियो स्पेशल सिर्फ इसीलिए कि अगर आप कोई साधना करते हैं या कोई भी havan या anushthaan करते हैं तो उससे पहले संकल्प कैसे लिया जाता है। सिंपल तरीके में एक जल का ग्लास ले लीजिए या लोटा ले लीजिए, आपके राइट हैंड में थोड़ा सा जल लीजिए, उसमें थोड़े से दो चार दाने चावल के रखिए और एक आधा पुष्प जो होता है, फूल जो होता है, उसकी पंखड़ी रखिए। अब संकल्प लीजिए, मैं, आपका नाम, अगर आप मैरिड हैं तो आपके हस्बैंड का नाम आएगा, अगर आप अनमैरिड हैं तो आपके पिताजी का नाम आएगा, और जेंट्स में हमेशा पिताजी का, फादर का नाम ही आएगा। तो मैं सन ऑफ स्थान, जहां पर भी आप बैठ के कर रहे हैं आपकी जगह का, हे मंत्र शक्ति। अब मंत्र शक्ति में अगर आपको मालूम है आप जिस शक्ति के लिए कर रहे हैं उस शक्ति का नाम, नहीं तो आप सिर्फ मंत्र शक्ति बोलेंगे। आपका, अगर आप साधना कर रहे हैं तो बोलेंगे कि इतनी माला का इतने दिन का संकल्प लेता हूं या लेती हूं, कृपा करके इस मंत्र की ऊर्जा को मेरे अंदर समावेश कीजिए। और उसके बाद अगर आप साधना वो havan कर रहे हैं तो आप बोलेंगे कि आपका havan या anushthaan करने जा रहा हूँ, जा रही हूँ, कृपा करके। फिर आपकी जो भी डिज़ायर है, जिसके लिए भी आप पर्पस के लिए इस साधना को या havan को या anushthaan को कर रहे हैं, आपको वो स्पेसिफाई करना होता है। फिर उसके बाद लास्ट में ओम विष्णु ओम विष्णु ओम विष्णु ये बोलना होता है। नहीं तो अगर आप कोई साधना कर रहे हैं तो आप बोलेंगे कि इतनी माला इतने दिन कर रहा हूँ या कर रही हूँ, और उसके बाद आप ऐड करेंगे कि जब भी मेरा कोई कार्य हो तो मैं इतनी माला, आप उसमें बांध सकते हैं, एक माला, पांच माला, दस माला, ग्यारह माला, कि इतनी माला करूं तो मेरा कार्य शीघ्र अतिशीघ्र संपूर्ण हो, पूर्ण हो। फिर बाद में ओम विष्णु ओम विष्णु ओम विष्णु, ये बहुत सिंपल तरीका है। ओम विष्णु ओम विष्णु करके फिर जल को ज़मीन पर छोड़ दीजिए। उसके बाद साधना कर रहे हैं तो माला शुरू कीजिए, और havan कर रहे हैं तो आहुतियाँ देनी शुरू कीजिए। सबसे पहले गणेश आएंगे। आप जो भी गणपति का, गणेश का मंत्र करते हैं, सबसे पहले एक माला, चार माला या ग्यारह बार उनकी आहुति या उनका मंत्र जाप। फिर उसके बाद आपका guru मंत्र, जो भी आपका guru मंत्र है फिर उसको बोला जाता है आहुति में भी और साधना में भी। फिर उसके बाद जो भी, अगर आप महाविद्या कर रहे हैं तो भैरव बहुत ज़रूरी हैं रक्षा के लिए, नहीं तो वैसे भी भैरव को हमेशा जो है करना ही चाहिए। फिर ग्यारह बार एक माला, चार माला, ग्यारह माला भैरव की। फिर उसके बाद जो मेन मंत्र है, जो मेन साधना है, जो आप करने जा रहे हैं उसको कीजिएगा। तो बहुत सिंपल तरीका, राइट हैंड में जल लेके, पुष्प लेके, थोड़े से अक्षत लेके उसके अंदर मैं, आपका नाम, सन ऑफ, आपके पिताजी का नाम, स्थान जहाँ पर भी आप कर रहे हैं, हे mantra शक्ति आपका anushthaan करने जा रहा हूँ या आपकी साधना करने जा रहा हूँ, इतनी माला इतने दिन की, कृपा करके प्रसन्न होइए और इस mantra की ऊर्जा को मेरे अंदर समावेश कीजिए। और उसके बाद जो आपकी डिज़ायर है वो बोल के ओम विष्णु ओम विष्णु ओम विष्णु जल को ज़मीन पर छोड़ दीजिए और आगे का शुरू कीजिए। नीचे हमारा व्हाट्सएप नंबर है और कोई डिटेल्स चाहिए हो तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो आप तक सीधी पहुंचती रहें। जय माता दी।